हेलो बच्चों, कैसे हैं सब लोग? बच्चों आज हम बात करेंगे फ्रॉग की। ये न्यूली एडिड टॉपिक है नीट के लिए। दोस्तों हम एनसीईआरटी के एक एक लाइन को पॉइंट्स में अंडरस्टैंड करेंगे, चीज़ों को कॉन्सेप्चुअली समझेंगे। आप वीडियो को देखते रहना और अपने नोट्स बनाते रहना। उसमें आपका एनसीईआरटी का पूरा कंटेंट और पूरी factual information point to point cover हो जाएगी, तो उसे याद रखना आसान रहता है। एक बार पूरा समझने के बाद हम बोर्ड की हेल्प से फिर एनसीईआरटी रीडिंग करेंगे, एनसीईआरटी के पॉइंट्स को समझने के लिए। तो बच्चों शुरू करते हैं। तो फ्रॉग, बच्चों जो इंडियन फ्रॉग है, इंडियन फ्रॉग को नाम दिया जाता है रेना टिग्रीना। क्या नाम है? रेना टिग्रीना। तो हम कह सकते हैं कि जो रेना है ये क्या हो गया, ये इसका जीनस हो जाता है, और जो टिग्रीना है ये इसकी स्पीसीज हो जाती है, राइट। फाइलम हमें पता है, फाइलम इसका कॉर्डेट है, फाइलम कॉर्डेट है। क्लास हमें इसकी पता है, क्लास है इसकी एम्फीबियन, क्लास है इसकी amphibian. Amphibian means amphi means both, bian means living. So you can say it can live, it can live on land as well as in water. तो पानी और ज़मीन दोनों पे रह सकता है, इसलिए हम इसको एम्फीबियन कहते हैं। जो फ्रॉग है ये एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है। कोल्ड ब्लडेड एनिमल का मतलब होता है जो अपनी बॉडी के टेम्परेचर को बाहर के इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बदलते रहते हैं, उसे हम कोल्ड ब्लडेड कहते हैं। कोल्ड ब्लडेड का दूसरा नाम होता है पोकिलियोथर्मिक, और हम कह सकते हैं इसका बॉडी टेम्परेचर बाहर की कंडीशन पे डिपेंड है, इसलिए हम इसको एक्टोथर्मिक भी कह सकते हैं। इसको हम एक्टोथर्मिक भी कह सकते हैं। और टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं है, इसलिए हम इसको हेटेरोथर्मिक भी कह सकते हैं। तो इन सब वर्ड्स का एक ही मीनिंग है, और वो मीनिंग क्या है, दैट इज अकॉर्डिंग इनका टेम्परेचर बदलता रहता है, इसीलिए हम इनको हेटेरोथर्मिक या कोल्ड ब्लडेड कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे इनका जो सीजन होता है ब्रीडिंग सीजन, तो उसे हम बोलते हैं रेनी। तो रेनी सीजन जो है, rainy season is breeding season, rainy season is breeding season, right. अब आपने देखा होगा फ्रॉग को कि बारिश के दिनों में आते हैं, लेकिन जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो, जब बहुत ज़्यादा सर्दी हो, उस समय हमें फ्रॉग दिखाई नहीं देते। तो कहाँ चले जाते हैं? सोने के लिए चले जाते हैं।
और इनके सोने का मतलब है कि ये इन्वायरमेंट की जो एक्सट्रीम होती है, यानी एक्सट्रीम हीट, एक्सट्रीम कोल्ड, बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत ज़्यादा सर्दी, उससे बचने के लिए एस्टिवेशन और हाइबरनेशन शो करते हैं। Means to protect themselves, to protect themselves from extreme of, from extreme of heat और कोल्ड, दे अंडरगोज, ये चले जाते हैं कहां पर, सोने चले जाते हैं, छिप जाते हैं मिट्टी के अंदर गड्ढे बना के। सो हीट की एक्सट्रीम से बचना, that is known as aestivation. तो एस्टिवेशन और कोल्ड की एक्सट्रीम से बचना, that is known as hibernation. So you can say, you can say aestivation is summer sleep, aestivation is summer sleep and hibernation is winter sleep. Hibernation is winter sleep, right. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपको लिखना बच्चों, फ्रॉग के केस में आपने कलर चेंज करते हुए देखा होगा। जो नॉर्मल कलर है वो है olive green colour, olive green colour यानी लाइट ग्रीन कलर, ठीक है। But, but can change colour, but can change colour to hide from enemy या to protect from enemy, to hide और प्रोटेक्ट फ्रॉम एनिमी। तो एनिमी से बचने के लिए ये अपना कलर चेंज करते रहते हैं according to surrounding, according to surrounding, ताकि आसपास की जो बैकग्राउंड है उसके अंदर ये खुद को छुपा सकें और इनके जो प्रीडेटर होते हैं उनसे ये खुद को बचा सकें। अगर आसपास का बैकग्राउंड घास है तो घास जैसे ग्रीन हो जाते हैं, और आसपास का अगर बैकग्राउंड मिट्टी है तो इनका जो ग्रीन कलर है वो लाइट ग्रीन में चेंज हो जाता है। इसे हम बोलते हैं protective coloration. So that is known as, that is known as, that is known as protective coloration, that is known as protective coloration, यानी कलर चेंज करना खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए according to environment, according to surrounding. Protective coloration को बच्चों एक और नाम दिया जाता है मिमिक्री, इसको मिमिक्री भी कहते हैं। और इसको हम एक और नाम देते हैं, और इसको हम एक और नाम देते हैं that is camouflage.
ठीक है, तो यानी सराउंडिंग के अकॉर्डिंग कलर चेंज करते हैं सो that इनके प्रीडेटर इनको पहचान ना पाएँ, यानी बैकग्राउंड में छिप जाएँ। और बैकग्राउंड में छिपने की इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं बच्चों प्रोटेक्टिव कलरेशन, इसको बच्चों बोलते हैं मिमिक्री, और इसको बच्चों बोलते हैं कैमोफ्लेज, राइट। तो ये सारी बातें हो जाती हैं फ्रॉग के इंट्रोडक्शन के बारे में। तो इन सब पॉइंट को आप अपनी नोटबुक के अंदर लिख लो, राइट। चलिए बच्चों नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट हम आते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी पे। नेक्स्ट हम आते हैं फ्रॉग की मॉर्फोलॉजी पे। तो फ्रॉग की मॉर्फोलॉजी की बात करें बच्चों तो पहले स्किन कलर। अगर हम बात करते हैं स्किन कलर की, तो स्किन कलर लिखिए मेरे साथ, डोर्सल साइड में, डोर्सल साइड में स्किन कलर कैसा, अभी मैंने बताया olive green colour dorsal side में, और बॉडी के ऊपर इरेगुलर डार्क स्पॉट भी हैं, irregular dark spot on body, irregular dark spot on body के डोर्सल साइड में। वेंट्रल साइड में यानी फ्रॉग को जब उलट के देखोगे, फ्रॉग को जब उलट के देखोगे तो आपको कलर मिलेगा बच्चों पेल येलो। जी हाँ बच्चों, कलर मिलेगा आपको पेल येलो कलर, राइट। उसके बाद इनका जो स्किन होता है बच्चों that is moist. अब मॉइस्ट क्यों होता है? क्योंकि स्किन पे म्यूकस ग्लैंड होती हैं और म्यूकस ग्लैंड म्यूकस सिक्रीट करती हैं, जिससे स्किन पे नमी बनी रहती है, मॉइस्चर बना रहता है, और उस मॉइस्चर के अंदर, उस नमी के अंदर ऑक्सीजन डिजोल्व रहती है और वो ऑक्सीजन डिफ्यूजन करके बॉडी के अंदर जाती रहती है। तो मॉइस्ट स्किन की ज़रूरत इनको होती है ताकि ये स्किन की हेल्प से रेस्पायरेशन कर सके। So moist due to skin is moist due to mucus gland, और हम कह सकते हैं जो स्किन है बच्चों that is slippery, तो स्लिपरी इनका स्किन है। ये पानी नहीं पीते बच्चों, पानी को स्किन से एब्जॉर्ब करते हैं। So absorb water, so absorb water by skin, तो स्किन से वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। इनमें जो लिम्स होते हैं बच्चों, फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब, फोर लिम्स और hind limbs. So limbs are used for, limbs are used for walking, burrowing, मिट्टी में गड्ढे बनाने के लिए लिम्स का इस्तेमाल करेंगे, स्विमिंग के लिए लिम्स का इस्तेमाल करेंगे, और बच्चों लीपिंग के लिए लिम्स का इस्तेमाल करेंगे। लीपिंग का मतलब है ऐसे फुदकते हुए जाना, जंप करते हुए जाना। एक एक वर्ड अगर क्लियर है, एक एक वर्ड समझ में आ रहा है, मज़ा आ रहा है, तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दो। उसके बाद इसकी मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड हम बच्चों कुछ और पॉइंट एक बार देख लेते हैं, कुछ और पॉइंट देखते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड। देखते हैं बच्चों, इसमें जो आईज होती हैं बच्चों, इसमें जो आईज होती हैं बच्चों वो होती हैं बल्जिंग आईज। ये रहा। तो आईज क्या है? आईज जो हैं वो है बल्जिंग आई, बल्ज्ड। तो बल्ज का मतलब होता है बच्चों, आंखें जो होती है वो बाहर की तरफ उभरी हुई होती हैं, उसको बल्ज्ड आई बोलते हैं। और आंखों में तीन आई लिड होती हैं, अपर आईलिड, लोअर आईलिड और एक आईलिड और होती है जिसको बोलते हैं निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन। निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन पानी में आई को बचाने का काम करती है। तो कितनी आईलिड हो गई? तीन, upper eyelid, lower eyelid and nictitating membrane that is known as third eyelid. तो तीन आईलिड इनमें होती हैं, राइट। ये जो अपने को स्ट्रक्चर दिख रही है बच्चों, इस स्ट्रक्चर का नाम है टिम्पेनम। इसका नाम है टिम्पेनम, जिसको ईयर ड्रम भी कहते हैं। जो टिम्पेनम और ईयर ड्रम है ये एक मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर है बच्चों। जैसे हम लोगों में ये ईयर पिन्ना है, इसमें ईयर पिन्ना नहीं होता, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल भी नहीं होती। सीधी कान की शुरुआत कहाँ से होती है? ईयर ड्रम से, कान का पर्दा जिसे तुम कहते हो। तो ईयर ड्रम से कान की शुरुआत होती है। ईयर ड्रम को एक्सटर्नल ईयर के रूप में रिप्रेजेंट करता है। ईयर ड्रम से अंदर की तरफ मिडल ईयर होता है जिसमें एक हड्डी होती है, उससे अंदर इंटरनल ईयर होता है जो वेल डेवलप्ड होता है। It means tympanum और ear drum represent, it represent external ear, it represent external ear. तो ये एक्सटर्नल ईयर के रूप में बच्चों में होता है, राइट। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। So we can say they have no ear pinna, इनमें ईयर पिन्ना नहीं है। ये बच्चों इसमें नोस्ट्रिल है, तो वन पेयर नोस्ट्रिल होती है जो इसकी बकल कैविटी या बकोफेरेंजियल कैविटी के अंदर ओपन होती है। सो वन पेयर नोस्ट्रिल हमें दिखाई दे रही है। इसकी बॉडी में बेटा दो ही डिवीजन होते हैं, एक तो इसका सिर होता है हेड, और ये बाकी बॉडी का जो पार्ट हो जाता है बच्चों इसको हम बोलते हैं ट्रंक। यानी बॉडी में दो डिवीजन हैं, हेड और ट्रंक। बॉडी के अंदर नेक और टेल नहीं होती, बॉडी के अंदर नेक और टेल नहीं होती, राइट। चलिए अब ये इसका फोर लिम्ब है बच्चों। क्या है ये? इसका फोर लिम्ब है बच्चों, ये इसका फोर लिम्ब है बच्चों, दिस वन फोर लिम्ब। तो फोर लिम्ब की क्या प्रॉपर्टी है? इसकी फोर लिम्ब जो होती है बच्चों वो छोटी होती है, शॉर्ट होती है, कमजोर होती है, तो मैं कहूँगा कि लेस लॉन्ग होती है। तो short limb, fore limb short होती है या लेस लॉन्ग होती है। और हम ये कहेंगे जो फोर लिम्ब होती है उस पे फोर डिजिट होते हैं बच्चों, यानी फोर लिम्ब पे बच्चों चार उंगलियां होती हैं। ये ध्यान रखना, बहुत बार क्वेश्चन आता है। फोर लिम्ब शॉर्ट होती हैं, लेस लॉन्ग होती हैं और लेस स्ट्रॉन्ग भी होती हैं, कम मजबूत होती हैं और इस पे फोर डिजिट होते हैं। लेकिन वहीं पे इसकी हाइंड लिम्ब के बारे में बच्चों अगर हम बात करें इसका जो हाइंड लिम्ब होता है बच्चों, इसका हाइंड लिम्ब जो होता है वो लॉन्गर होता है बच्चों, ज़्यादा स्ट्रोंग होता है बच्चों, क्योंकि जंप वंप करने में काम आता है, इसीलिए मैं कहूँगा ज़्यादा मस्कुलर भी होता है बेटा। और हाइंड लिम्ब के ऊपर जो डिजिट होते हैं वो चार नहीं, कितने होते हैं? पाँच डिजिट। तो हाइंड लिम्स पे कितने डिजिट होते हैं? पाँच डिजिट। फोर लिम्ब पे कितने डिजिट होते हैं बेटा? सो, फोर डिजिट, राइट। चलिए एक और हमें बड़ा देखना है, जो पहला, जो पहला डिजिट होता है फोर लिम्ब का, उसकी वेंट्रल साइड में एक स्ट्रक्चर होती है जिसको कोपुलेटरी पैड कहते हैं। इनमें क्या होता है? सूडो कोपुलेशन होता है, यानी जो फीमेल फ्रॉग है उसके ऊपर मेल फ्रॉग जो होता है वो बैठ जाता है। तो फीमेल फ्रॉग को मेल फ्रॉग पकड़ता है, पकड़ने में कोपुलेटरी पैड काम आते हैं। इनमें कोपुलेटरी ऑर्गन नहीं होता, रिप्रोडक्शन के लिए ऑर्गन नहीं होता। तो जब फीमेल के ऊपर मेल बैठता है तो फीमेल को मैसेज मिलता है कि अभी एग लेइंग करना है, अंडे देने हैं। तो उससे क्या होगा, दोनों एक समय गैमेट रिलीज करते हैं, यानी स्पर्म और एग एक समय वाटर में रिलीज होंगे। जब स्पर्म और एग एक समय वाटर में रिलीज होते हैं तो फर्टिलाइजेशन के चांस बढ़ जाएँगे। और ये वाली चीज़ है जो बेटा, ये सिर्फ किस में होती है? ये वाली चीज़ सिर्फ मेल में होती है, यानी मेल के अंदर, मेल के अंदर on ventral side, on ventral side of first digit, on ventral side of first digit, first digit की वेंट्रल साइड पे क्या है? कोपुलेटरी पैड। क्या है बेटा? कोपुलेटरी पैड, राइट। तो कोपुलेटरी पैड है, किस काम आएगा? टू होल्ड फीमेल, फीमेल को होल्ड करने के लिए। कब? सूडो कोपुलेशन के समय। तो इनके समय, इनके अंदर जो कोपुलेशन होता है उसको क्या बोला जाता है बेटा? इनके अंदर जो कोपुलेशन होता है उसको बोला जाता है, उसको बोला जाता है सूडो कोपुलेशन। क्यों? क्योंकि वो सही, सही वाला रिप्रोडक्शन नहीं होता, क्योंकि इसमें कोपुलेटरी ऑर्गन तो होता ही नहीं। मेल में एक और चीज होती है, ये रही। मेल में एक और चीज होती है, ये रही। इसका नाम है बेटा वोकल सैक। क्या नाम है? Vocal sac. तो यहां पे लिख देते हैं, जो वोकल सैक होता है ये किसमें है? सिर्फ मेल में। यानी गर्दन के ऊपर ऐसे बल्ज हुई बाहर की तरफ उभरी एक थैली सी होती है जिसे इसका वोकल सैक कहते हैं बेटा, जो सिर्फ मेल में होता है। तो वोकल सैक प्रोड्यूस साउंड, इसीलिए साउंड जो हैं वो सिर्फ मेल फ्रॉग करते हैं, फीमेल आवाज़ नहीं करती। हालांकि अपनी स्पीसीज में उल्टा है, फीमेल थोड़ी सी ज़्यादा आवाज़ करती है।
तो मजाक की बात कर रहा हूं। तो vocal sac, vocal sac produce sound, और इस साउंड की जो क्वालिटी होती है उसकी हेल्प से फीमेल फ्रॉग मेल की क्वालिटी को चेक करती है या मेल को आइडेंटिफाई करती है, ठीक है। So help to attract female, यानी इस साउंड की हेल्प से मेल जो है वो अट्रैक्ट करता है फीमेल को। जैसे आप लोग की पर्सनैलिटी अट्रैक्ट करती है फीमेल को, आप लोग की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपकी जॉब अट्रैक्ट करती है फीमेल को। लेकिन यहाँ पे कौन अट्रैक्ट करता है फीमेल को? यहाँ पे फीमेल को अट्रैक्ट करता है इसकी साउंड की क्वालिटी, राइट। तो बेटा ये सारी बातें हो जाती हैं इसकी मॉर्फोलॉजी के रिगार्डिंग जो एनसीईआरटी में लिखी हैं। एक बार फटाफट देख लेते हैं। आईज जो है वो बल्जिंग आई है, बाहर की तरफ निकली हैं। बॉडी में दो डिवीजन है, हेड और ट्रंक, यानी इनकी बॉडी में नेक और टेल नहीं होती। फोर लिम्ब छोटी होती हैं, लेस मस्कुलर होती हैं, लेस स्ट्रॉन्ग होती हैं। एक फोर लिम्ब पे चार डिजिट होते हैं। जो हाइंड लिम्ब होती हैं वो लॉन्गर होती हैं, स्ट्रॉन्गर होती हैं, मस्कुलर होती हैं, लेकिन ना पाँच डिजिट होते हैं। मेल के अंदर फोर लिम्ब का जो पहला डिजिट है, देखो फोर लिम्ब का जो पहला डिजिट है उसकी वेंट्रल साइड पे कोपुलेटरी पैड होते हैं। सूडो कोपुलेशन के समय फीमेल को पकड़ने के काम आते हैं। ये स्ट्रक्चर वोकल सैक है, साउंड प्रोड्यूस करेगी, सिर्फ मेल में हो गया। इसीलिए बेटा मैं कह सकता हूँ कि फ्रॉग में सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म होता है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रेजेंट होता है। इसका मतलब बाहर से देख के मेल फीमेल को आइडेंटिफाई करा जा सकता है, उसे सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कहते हैं। और मॉर्फोलॉजी में बेटा एक चीज़ और आप ऐड कर लेना कि जो लार्वा होता है इनका, जिसको टेडपोल कहते हैं, टेडपोल के अंदर टेल प्रेजेंट होती है, टेडपोल के अंदर टेल प्रेजेंट होती है, राइट। तो ये सब बातें बच्चों हो जाती हैं मॉर्फोलॉजी के रिगार्डिंग। अब आगे चलते हैं, आगे हम चलते हैं इसके डाइजेशन के बारे में बेटा। तो इसके डाइजेशन के बारे में थोड़ा सा एक बार देखते हैं। तो देखते हैं पहले इसकी जो एलिमेंट्री कैनाल है, इसकी एलिमेंट्री कैनाल के जो डिवीजन है उसके बारे में देखो बेटा एक बार। एलिमेंट्री कैनाल के अंदर जो माउथ है, जो माउथ है वो ओपन होता है। एलिमेंट्री कैनाल में जो माउथ है वो ओपन होता है। हम्म, माउथ जो है एलिमेंट्री कैनाल में जो माउथ है वो ओपन होता है किसमें? बकोफेरेंजियल कैविटी में। किसमें ओपन होता है? बुकोफेरेंजियल कैविटी में, राइट। तो जो बुकोफेरेंजियल कैविटी है एक छोटी सी कैविटी है जिसको आप ओरल कैविटी से रिलेट कर सकते हैं। बुकोफेरेंजियल कैविटी ओपन होती है एक छोटे से फेरिंग्स के अंदर, और ये जो फेरिंग्स है बेटा ये ओपन होता है ईसोफेगस की हेल्प से। ये ओपन होता है ईसोफेगस की हेल्प से, किसमें? इसके स्टमक में।
इसका जो इंटेस्टाइन होता है बेटा वो काफ़ी छोटा होता है। इसका इंटेस्टाइन काफ़ी छोटा होता है क्योंकि ये कार्निवोरस होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो एलिमेंट्री कैनाल है वो क्या है, वो शॉर्ट है। तो short alimentary, short alimentary canal, reason क्या आ जाएगा? Because these are carnivorous. ध्यान रखना, लॉन्गेस्ट एलिमेंट्री कैनाल होती है हर्बीवोरस में, शॉर्टेस्ट होती है कार्निवोरस में और इंटरमीडिएट होती है ओमनीवोरस में। तो स्टमक चला गया बेटा और ओपन हो गया किसमें? इंटेस्टाइन के अंदर। अब जो इंटेस्टाइन है, इंटेस्टाइन है ये ओपन होगा एक स्ट्रक्चर में जिसको बोलते हैं रेक्टम। तो रेक्टम इनमें लार्ज इंटेस्टाइन का रिप्रेजेंटेटिव है और रेक्टम ओपन होता है बेटा एक कॉमन चैम्बर में, और इस कॉमन चैम्बर को कहते हैं क्लोएका। ठीक है, तो ये इसके एलिमेंट्री कैनाल के कुछ पार्ट हैं। अब एक बार, अब एक बार इसमें ज़रा देख लेते हैं इसके जो के बारे में, इसके जो के बारे में देखते हैं बच्चों। तो इसमें जो दांत होते हैं, ये मैंने इसमें दांत बना दिए हैं बेटा, ये मैंने इसमें टीथ बना दिए हैं बेटा। टीथ जो होते हैं बेटा इसमें सिर्फ अपर जो में होते हैं, ध्यान रखेंगे। तो यानी अपर जो जो होता है उसमें टीथ होते हैं, अपर जो हैज टीथ, ध्यान रखेंगे। अपर जो में टीथ होते हैं, लोअर जो में टीथ नहीं होते, राइट। तो अपर जो में टीथ होते हैं, और टीथ की भी बेटा एक प्रॉपर्टी होती है कुछ। टीथ किस काम आते हैं? To grip prey. तो टीथ का काम फूड को चबाना नहीं होता, क्योंकि ये फूड को चबाते नहीं है, सीधा निगलते हैं। तो फिर दांत किस काम आए? प्रे को ऊपर पकड़ बनाने के लिए, कहीं प्रे माउथ में आके जंप करके बाहर ना चला जाए। So to grip, uh, prey, right. और इनके जो दांत होते हैं सारे दांत एक जैसे होते हैं बेटा। इस प्रकार के डेंटिशन को कहते हैं होमोडोंट। तो टीथ जो होते हैं वो होमोडोंट है, सारे दांत एक जैसे हैं। और बेटा इनके जो दांत होते हैं वो जो बोन के अंदर ऐसे गड्ढे हुए नहीं हैं, जो बोन पे चिपके होते हैं ऐसे। और दांत जब जो बोन के ऊपर चिपके होते हैं ऐसे तो उसको बोलते हैं एक्रोडोंट। तो डेंटिशन कैसा है? एक्रोडोंट। तो एक्रोडोंट को क्या मीनिंग लिखोगे? Attach on jaw surface, not embedded in jaw bone. Jaw bone में एम्बेडेड नहीं है बल्कि ऐसे अटैच हैं, इसे बोलते हैं बेटा एक्रोडोंट कंडीशन, राइट। इनमें दांत जीवन भर आते हैं, गिरते हैं, आते हैं, गिरते हैं, इसीलिए हम बोलेंगे these are polyphyodont, these are polyphyodont. तो पोलीफियोडोंट का मतलब teeth appear many time in life.
दांत जीवन में कई बार आते हैं। तो ये तीन वर्ड के मीनिंग आपको मैंने बता दिए हैं, इसके टीथ की प्रॉपर्टी है, राइट। ये बकोफेरेंजियल कैविटी के अंदर हमें ओपनिंग दिखाई दे रही है। किसकी ओपनिंग दिखाई दे रही है? ये हमें नोस्ट्रिल का ओपनिंग दिखाई दे रहा है। ये हमें दो बल्ज दिखाई देते हैं इसकी बकोफेरेंजियल कैविटी में, और ये बल्ज किसके हैं मैंने बताया ना, इसकी आंखें ऐसे बाहर की तरफ निकली होती हैं, बल्जिंग आई होती हैं। बेटा जब आंखें ऐसे बाहर की तरफ जाएंगी तो अंदर की तरफ से गड्ढा सा नहीं बन जाएगा, यानी इसका जो माउथ जब खोलते हैं उसमें अंदर की तरफ गड्ढा सा दिखता है आंखों के नीचे, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे डिप्रेशन। तो डिप्रेशन बिलो आईज, तो आंखों के नीचे का डिप्रेशन अंदर की तरफ से दिखता है, क्योंकि आंखें ऐसे बाहर गई हुई ना, तो बाहर गई हुई तो अंदर गड्ढा सा दिखेगा, इसके माउथ को जब खोलोगे अंदर से देखोगे तो, राइट, ओके। ये जो है ये इसमें जीभ है बेटा, ये इसकी टंग है बेटा। जो टंग होती है बेटा, तो टंग को आप क्या बोलोगे? टंग को आप बोलोगे कि सर इसकी जो टंग होती है वो बाइफिड होती है। बाइफिड का मतलब होता है बाइलोब्ड, देखो दो लोब दिखाई दे रहे हैं। टंग कहाँ पे अटैच है? लोअर जो पे अटैच होती है बेटा, ऑन लोअर जो। तो टंग जो है वो लोअर जो पे अटैच है। टंग कैसी है? लॉन्ग है, लॉन्ग है। देखो टंग का जो ये तो कौन सा पार्ट हो गया, ये एंटीरियर पार्ट और ये हो गया पोस्टीरियर पार्ट, यानी टंग अपने पोस्टीरियर पार्ट से अटैच है किसके साथ? लोअर जो के साथ। एनीवे, तो टंग बाइफिड है, लोअर जो के ऊपर है और लॉन्ग है, लॉन्ग है और स्टिकी है, चिपचिपी है, ताकि इसके ऊपर कोई इंसेक्ट बैठे और ये फटाफट टंग को अंदर ले जाए, तो इसका काम हो गया, यानी खाना इसने खा लिया। यहाँ पे लाइनिंग है, ये बकोफेरेंजियल कैविटी है, ये बकोफेरेंजियल कैविटी अपने को दिखाई दे रही है। तो ये इसका, अ, जो वाला हिसाब किताब हो जाता है। अब आगे चलते हैं। आगे इसका जो एलिमेंट्री कैनाल है उस एलिमेंट्री कैनाल को थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं, स्टडी करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो एक बार कलर चूज कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक जरूर करो। अगर आपको अच्छे से पढ़ना है क्वालिटेटिव तो पेशेंस तो रखना पड़ेगा, ठीक है। ये लो जी, इस प्रकार से ये इसका हम बना रहे हैं क्या, एलिमेंट्री कैनाल। तो ये हम इसकी एलिमेंट्री कैनाल बना रहे हैं बेटा। ये इसका रेक्टम हो गया है और ये हो गया है इसका क्या, क्लोएका। इस प्रकार के एलिमेंट्री कैनाल है बेटा। लीवर बना देते हैं। लीवर भैया इसमें हम लोगों की तरह बाइलोब्ड ही होता है। ये लो जी, ये इसका हमने बना दिया फ्रॉग जी का लीवर, तो ये इसका लीवर हो गया। ठीक है, लीवर पे अटैच कर देते हैं हम गोल ब्लैडर। ये लो जी, ये लीवर पे हमने अटैच कर दिया गोल ब्लैडर। तो पेनक्रियाज बना लो, क्योंकि बिना पेनक्रियाज तो काम कैसे चलेगा, बहुत सारे एंजाइम तो उसी में होते हैं। ये हमने इसका पेनक्रियाज बना दिया और ये गोल ब्लैडर था। अब लीवर से जो डक्ट आ रही है ये पेनक्रियाज वाले डक्ट से जुड़ जाएगी और ओपन हो जाएगी इस पार्ट में। हम जैसा ही डक्ट सिस्टम इनका होता है तो, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा ब्रीफली आपको बताऊंगा, डिटेल में हम बात नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए अब शुरू करते हैं। ये क्या है? ये बेटा इसका ईसोफेगस है, और ईसोफेगस की ओपनिंग को तुम क्या कहते हो, एक बार कमेंट करके बताओ, आपका आंसर होना चाहिए गलत। ये जो है ये इसका शॉर्ट ईसोफेगस है बेटा, ये इसका ईसोफेगस है बेटा, ये इसका ईसोफेगस है। गर्दन तो है नहीं, तो गर्दन नहीं है तो ईसोफेगस तो छोटा सा ही होगा। ये इसमें हमें दिखाई दे रहा है बेटा, ये इसमें हमें दिखाई दे रहा है बेटा इसका स्टमक, राइट। ये इंटेस्टाइन का जो पार्ट है बेटा इसका नाम होता है ड्यूडेनम, और ये जो लास्ट पार्ट होता है बेटा इसका नाम होता है इलियम। ध्यान रखना इसमें जेजुनम नहीं होता, तो एलिमेंट्री कैनाल रिड्यूस्ड है, जेजुनम नहीं है, इसलिए वो शॉर्ट है। तो ध्यान रखेंगे ये जो है ना, ये पूरा पार्ट यहाँ से लेके और यहाँ तक का जो पार्ट है बेटा, ये पूरा पार्ट ड्यूडेनम है, राइट। अब ये जो स्ट्रक्चर तुम्हें दिखाई दे रही है, ये स्ट्रक्चर है बेटा गोल ब्लैडर। क्या नाम है? Gall bladder. और हमें पता है गोल ब्लैडर क्या स्टोर करता है? गोल ब्लैडर स्टोर करता है बाइल को, लेकिन बाइल बनाता नहीं है। बाइल को प्रोड्यूस्ड कौन करता है? Produced by, bile is produced by liver. तो बाइल को बेटा लीवर प्रोड्यूस करता है, स्टोर कौन करता है? गोल ब्लैडर करता है, राइट। अब गोल ब्लैडर में से एक डक्ट आती है बाइल को लेके, ये रही। इस डक्ट का नाम है बेटा कॉमन बाइल डक्ट। तो ध्यान रखेंगे कॉमन बाइल डक्ट बाइल लेके आती है कहां से? From gall bladder. यहां पे एनसीईआरटी में टाइपिंग मिस्टेक हो रखा है, तो गोल ब्लैडर से आया कॉमन बाइल डक्ट। ये क्या था स्ट्रक्चर? इस स्ट्रक्चर का नाम था बेटा पेनक्रियास।
ठीक है, राइट, पेनक्रियाज। अब पेनक्रियाज से तुम्हें जो डक्ट आती दिखाई दे रही है, ये रही पेनक्रियाज से तुम्हें जो डक्ट आती दिखाई दे रही है बेटा, इसका नाम है पेनक्रियाटिक डक्ट। क्या नाम है? Pancreatic duct. अब गोल ब्लैडर से जो फाइनली बाइल लेके आई है that is common bile duct. उससे पहले भी बहुत सारे डक्ट होते हैं, उसकी अपने को जरूरत नहीं है। तो गोल ब्लैडर से जो डक्ट आई है कॉमन बाइल डक्ट, पेनक्रियाज से जो डक्ट आई है that is pancreatic duct, और ये ओपन हो गई है जिसका नाम है हेपेटो पेनक्रियाटिक डक्ट। क्या नाम है? हेपेटो पेनक्रियाटिक डक्ट। तो क्वेश्चन आता है ये डक्ट क्या लेके आती है? हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट में बेटा दोनों चीजें हैं, ऊपर से बाइल, साइड से pancreatic juice. So it is for bile plus pancreatic juice. तो दोनों के लिए ये डक्ट अवेलेबल है, प्रेजेंट है, राइट। तो ये हो गया इसका डक्ट सिस्टम। ये जो पार्ट है बेटा ये होता है इसका रेक्टम, राइट। और यहां पे दो ओपनिंग होती है, यहां पे दो ओपनिंग मैं दिखा देता हूं किसकी, ये दो ओपनिंग मैंने दिखा दी बेटा यूरिटर की, ठीक है। तो यूरिटर की, तो मेल में तो दो ही ओपनिंग होती है यहां पे यूरिटर की। तो यूरिटर कहां से आएगा? किडनी से आएगा। क्या लेके? यूरिन लेके। तो यूरिन लेके यूरिटर आता है किडनी में, तो यो वो भी यहां पे डाल दिया जाता है। फीमेल में दो ओपनिंग और होती हैं, इनके अलावा दो ओपनिंग और होती हैं यहां पे, वो होती हैं ओविडक्ट की, क्योंकि फीमेल में इन ओविडक्ट यानी रिप्रोडक्टिव सिस्टम का ओपनिंग अलग है, यूरिटर यूरिन का ओपनिंग अलग है। ये हम बात किसकी कर रहे हैं? मेल की बात कर रहे हैं। और यहां पे बेटा अटैच होता है एक ऐसे यूरिनरी ब्लैडर, तो this is urinary bladder, तो ये इनका हो जाता है यूरिनरी ब्लैडर। ये चीज क्या है? ये जो पूरा चैम्बर है बेटा it is cloaca. तो क्लोएका एक कॉमन चैम्बर है, क्लोएका एक कॉमन चैम्बर है किसके लिए? फॉर डाइजेस्टिव सिस्टम, क्योंकि रेक्टम से वेस्ट आएगा। फॉर रिप्रोडक्टिव सिस्टम, क्योंकि मेल में यूरिटर ही स्पर्म लेके आता है। For excretory system, for excretory system, क्योंकि यूरिटर से यूरिन भी आता है। लेकिन फीमेल में यूरिटर सिर्फ यूरिन के लिए होता है, ओविडक्ट गैमिट के लिए होती है। मेल में यूरिटर से ही यूरिन आता है, उसी से ही स्पर्म आते हैं। ये हम आगे डिटेल में आपको बताएंगे। तो that is ureter. ये हो गया बेटा क्लोइकल अपर्चर, क्लोइका की ओपनिंग आउटर मोस्ट साइड में, ठीक है। तो ये हमने डाइजेस्टिव सिस्टम का इसका एक पार्ट हमने फिनिश कर दिया है। नेक्स्ट क्लास में हम डाइजेस्टिव सिस्टम के रिमेनिंग पार्ट को फिनिश करेंगे और हम फिनिश करेंगे रेस्पिरेशन के बारे में। तो बच्चों अगर आपने वीडियो ध्यान से देखा होगा, एक एक लाइन आपको समझ में आ जाएगी। जब पूरा चैप्टर हम इस तरीके से पढ़ देंगे फ्रॉग वाला, फिर हम इसका एनसीईआरटी रीडिंग करेंगे। So till then take care, bye bye.